Hello everyone, this is Divya and welcome to my channel Dialectical Girl. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे arbitration and conciliation act 1996 के एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, enforcement of foreign awards. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि foreign awards क्या होते हैं, foreign awards और डोमेस्टिक अवार्ड्स में क्या डिफरेंस है। हम एक केस law भी स्टडी करेंगे जिसके थ्रू हम foreign awards के एसेंशियल्स को जानेंगे और साथ ही में foreign awards की क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं हम ये भी डिस्कस करेंगे। मैंने और भी कई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियोस बनाई हुई हैं, तो अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो आप मेरा चैनल विजिट करके देख सकते हैं या फिर मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करिएगा, अपने व्यूज़ कमेंट करिएगा, वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि arbitration and conciliation act 1996 four parts में डिवाइड किया गया है। इसका part one general provisions on arbitration से डील करता है, part two enforcement of certain foreign award से डील करता है, पार्ट थ्री conciliation से डील करता है and part four supplementary provision से डील करता है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं foreign awards की और डोमेस्टिक अवार्ड्स की। तो जो डोमेस्टिक अवार्ड होता है वो पार्ट वन के थ्रू गवर्न होता है और जो foreign awards हैं वो पार्ट टू के थ्रू गवर्न होते हैं। अब हम बात करते हैं डोमेस्टिक अवार्ड की। तो डोमेस्टिक अवार्ड वो होता है जिसके ऊपर सेक्शन टू से लेकर सेक्शन फोर्टी थ्री के प्रोविजंस अप्लाई करते हैं, यानी कि जो पार्ट वन के थ्रू गवर्न होता है। वो अवार्ड जो सेक्शन टू से लेकर सेक्शन फोर्टी थ्री के प्रोविजंस के अंडर पास किया गया हो उसे हम डोमेस्टिक अवार्ड कहते हैं। और जो डोमेस्टिक अवार्ड होता है वो domestic arbitration का ही रिजल्ट होता है, इसलिए वो सिर्फ इंडियन टेरिटरी तक ही कन्फाइंड होता है। हमने domestic arbitration के बारे में अपनी प्रीवियस वीडियो arbitration में डिस्कस किया था, जिसमें हमने टाइप्स ऑफ arbitration के बारे में बात करी थी। तो domestic arbitration क्या होता है? domestic arbitration एक ऐसा arbitration होता है जो कि यूजुअली इंडिया में अकर होता है, इसीलिए हम उसे domestic arbitration कहते हैं। जब किसी डिस्प्यूट का सब्जेक्ट मैटर या स्कोप ऑफ अग्रीमेंट या उस डिस्प्यूट के मेरिट्स या फिर जो भी प्रोसीजर हम arbitration प्रोसीडिंग्स में यूज़ कर रहे हैं वो इंडियन law के थ्रू गवर्न होता है, तो फिर उसे हम domestic arbitration कहते हैं। या फिर अगर किसी डिस्प्यूट का जो कॉज ऑफ एक्शन है वो इंडिया में अराइज हुआ है या फिर जो पार्टीज़ हैं कॉमर्शियल ट्रांजैक्शन की उनके ऊपर इंडियन जुरिस्डिक्शन अप्लाई होता है, तो भी उसे हम domestic arbitration ही कहते हैं। अब अगर कोई अवार्ड किसी आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन के थ्रू इंडिया में दिया गया है तो फिर उसे हम domestic arbitration कहेंगे। या फिर अगर कोई अवार्ड किसी फॉरेन स्टेट में दिया गया है लेकिन जो डिस्प्यूट की पार्टीज़ हैं वो इंडियन ओरिजिन की हैं और जो law अप्लाई हो रहा है उस प्रोसीडिंग पर वो भी इंडियन law है, तो उस केस में भी हम उसे domestic arbitration ही कहेंगे। इसको हम और ईजी वर्ड्स में समझते हैं। जैसा कि हमने पहले जाना कि जो डोमेस्टिक अवार्ड होता है वो domestic arbitration का रिजल्ट होता है, और domestic arbitration यानी कि अगर हम इंडिया में कोई arbitration कर रहे हैं तो अगर हम इंडिया में arbitration करते हैं, यानी कि कोई आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन जो कि इंडिया में सिचुएटेड है, अगर वो arbitration प्रोसीडिंग्स करने के बाद कोई अवार्ड पास करता है तो फिर हम उसको डोमेस्टिक अवार्ड कहेंगे। या फिर अगर कोई अवार्ड किसी फॉरेन स्टेट ने पास किया, यानी कि इंडिया के बाहर अगर कोई arbitration हुआ है, किसी फॉरेन स्टेट ने कोई अवार्ड पास किया है, लेकिन उस जो डिस्प्यूट था जिसके ऊपर अवार्ड पास हुआ है, उस डिस्प्यूट की जो पार्टीज़ थी वो इंडियन ओरिजिन की थी और उस डिस्प्यूट पर जो law अप्लाई किया जा रहा था वो भी इंडियन law था, यानी कि वो डिस्प्यूट इंडियन law के थ्रू गवर्न हो रहा था। तो अगर उस डिस्प्यूट पर कोई अवार्ड पास होता है तो उसे भी हम डोमेस्टिक अवार्ड ही कहेंगे। अब हम बात करते हैं फॉरेन अवार्ड की। तो arbitration and conciliation act 1996 के सेक्शन 44 में हमें फॉरेन अवार्ड के बारे में बताया गया है। इसमें कहा गया है कि फॉरेन अवार्ड का मतलब एक ऐसे arbitral award से है जो कि किन्हीं दो पार्टीज़ के डिफरेंसेस से रिलेट करता है जो कि किसी कॉमर्शियल मैटर पर होते हैं, यानी कि वो मैटर जो कि इंडियन law के थ्रू कॉमर्शियल कंसिडर किया जाता है, अगर उस मैटर पर किन्हीं दो पार्टीज़ के बीच में कोई डिफरेंसेस है और उस पर कोई अवार्ड पास किया जाता है तो उसे फॉरेन अवार्ड कहा जाएगा। इसको हम और ईजी वर्ड्स में समझते हैं। तो अगर इंडियन law के थ्रू किसी मैटर को कॉमर्शियल कंसिडर किया जाता है और उस मैटर के डिफरेंसेस पे अगर कोई अवार्ड पास किया जाता है तो उसे हम फॉरेन अवार्ड कहेंगे। यानी कि अगर किन्हीं दो पार्टीज़ के बीच में कोई डिस्प्यूट है या डिफरेंसेस है और इंडियन law उस डिफरेंस को एज कॉमर्शियल कंसिडर करता है, यानी कि जो भी मैटर है उसे एज कॉमर्शियल मैटर कंसिडर करता है, तो फिर उस पर जो अवार्ड पास होगा उसको हम फॉरेन अवार्ड कहेंगे। इसीलिए हम ये भी कह सकते हैं कि फॉरेन अवार्ड एक ऐसा arbitral award है जो कि foreign arbitration का रिजल्ट होता है। यानी कि अगर foreign arbitration हो रहा है, foreign arbitration मीन्स अगर कोई भी arbitration इंडिया से बाहर हो रहा है तो उसे हम foreign arbitration कहते हैं। तो अगर foreign arbitration हो रहा है तो उस केस में जो अवार्ड पास होगा उसको हम फॉरेन अवार्ड कहेंगे, ना कि एक डोमेस्टिक अवार्ड। तो ये जो पॉइंट्स हमने डिस्कस किए ये तो बेसिक डिफरेंस हो गए foreign arbitration, domestic arbitration, foreign award और डोमेस्टिक अवार्ड में। अब हम एक केस स्टडी करते हैं जिसमें हमें फर्दर क्लैरिटी दी गई थी कि किसी भी arbitration को foreign arbitration कहने के लिए क्या नेसेसरी कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए, क्या एसेंशियल एलिमेंट्स हैं foreign arbitration के जिसके थ्रू जो उसका एंड रिजल्ट होगा उसे हम फॉरेन arbitral award कह सकते हैं। ऑब्वियस है कि अगर foreign arbitration हो रहा है तो उसका जो एंड रिजल्ट होगा यानी कि जो अवार्ड पास होगा वो भी foreign arbitral award होगा। तो foreign arbitration के क्या एसेंशियल एलिमेंट्स हैं, क्या नेसेसरी कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए, इसके बारे में हमें कैलकाटा हाई कोर्ट ने सिराजुद्दीन वर्सेस माइकल गोल्डेट्स के केस में बताया था। इस केस में जो पॉइंट्स ले डाउन किए गए थे वो नेसेसरी कंडीशंस हैं और ये सारी कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए। तो सबसे पहली कंडीशन है arbitration should have been held in foreign और फॉरेन कंट्री। ये तो हमने पहले भी जाना था कि हम foreign arbitration उस arbitration को कहते हैं जो कि इंडिया में ना होकर किसी फॉरेन कंट्री में होता है। तो पहली कंडीशन जो फुलफिल होनी चाहिए वो है कि जो arbitration है वो किसी फॉरेन कंट्री में होना चाहिए, यानी कि जो arbitration प्रोसीडिंग्स कंडक्ट हो रही हैं वो किसी फॉरेन कंट्री में होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन है बाय अ फॉरेन आर्बिट्रेटर, यानी कि जो भी आर्बिट्रेटर अपॉइंट किया जाएगा वो भी फॉरेन होना चाहिए, यानी फॉरेनर होना चाहिए, इंडिया का ना होकर उसे किसी और स्टेट का होना चाहिए।
तीसरी कंडीशन है arbitration by applying foreign laws. ये भी तीसरी कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने जाना था कि जो domestic arbitration होता है उसमें इंडियन law अप्लाई होता है, तो अगर foreign arbitration हो रहा है तो उसमें फॉरेन के लॉज अप्लाई होने चाहिए। तो ये भी एक एसेंशियल कंडीशन है कि जो भी arbitration पर लॉज अप्लाई हो रहे हैं वो फॉरेन law होने चाहिए। फोर्थ कंडीशन है one of the parties consist of foreign nationals. अब यानी कि जितनी भी पार्टीज़ हैं डिस्प्यूट्स की, उनमें से कोई एक पार्टी फॉरेन नेशनल होनी चाहिए। तो ये चार एसेंशियल एलिमेंट्स हैं या नेसेसरी कंडीशंस हैं जो कि फुलफिल होनी चाहिए किसी भी arbitration को foreign arbitration कहलाने के लिए। और अगर ये सारी कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं तो इसका मतलब कि वो जो arbitration है वो foreign arbitration है और उसका जो एंड रिजल्ट होगा यानी कि जो अवार्ड पास होगा वो foreign arbitral award होगा। तो अब हम बात करते हैं requirements of a foreign award, यानी कि एक foreign award की क्या बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। तो अगर कोई अवार्ड फॉलोइंग कंडीशंस फुलफिल कर देता है तो फिर उसे हम foreign award कह सकते हैं। तो सबसे पहली कंडीशन है कि जो भी arbitral award है वो पार्टीज़ के डिसएग्रीमेंट पर बेस्ड होना चाहिए और वो डिसएग्रीमेंट उनके लीगल कनेक्शन से अराइज होना चाहिए, वेदर उनका जो रिलेशनशिप है वो कॉन्ट्रैक्चुअल है या नहीं है। यानी कि अगर पार्टीज़ के लीगल कनेक्शन के थ्रू कोई डिसएग्रीमेंट अराइज हो रहा है और उस डिसएग्रीमेंट पर कोई अवार्ड पास किया जाता है तो उसे हम foreign award कह सकते हैं। सेकेंड कंडीशन है the arbitral award must be made under a written contract, यानी कि जो भी arbitral award है वो किसी रिटन कॉन्ट्रैक्ट के अंडर पास किया जाना चाहिए। थर्ड कंडीशन है the arbitral award must be made in accordance with a contract to which the Geneva convention और new York convention apply. Third condition बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें कहा गया है कि अगर कोई arbitral award किसी ऐसे कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डेंस में पास किया गया है जिसके ऊपर geneva convention या new York convention अप्लाई करते हैं तो उस अवार्ड को हम foreign award कह सकते हैं। इसको हम और इजी वर्ड्स में समझते हैं तो मान लीजिए कोई कॉन्ट्रैक्ट है जिस पे geneva convention या फिर new York convention अप्लाई करता है और उस कॉन्ट्रैक्ट के डिसएग्रीमेंट पर अगर कोई अवार्ड पास किया जाता है, यानी कि उस कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डेंस में अगर कोई arbitral award पास किया जाता है तो फिर उसे हम foreign award कह सकते हैं। फोर्थ कंडीशन है the prize must be presented in a nation designated by the central government as a convention country. अभी हमने थर्ड कंडीशन में जाना कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट है उस पर geneva convention या new York convention अप्लाई होना चाहिए। अब जो अवार्ड पास किया जा रहा है वो किसी ऐसी कंट्री में पास किया जाना चाहिए जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू कन्वेंशन कंट्री डिक्लेयर किया गया हो, यानी कि एक ऐसी कंट्री जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने कन्वेंशन कंट्री डेजिग्नेट किया है, अगर उस कंट्री में जो अवार्ड है वो पास किया जा रहा है तो फिर उस अवार्ड को हम foreign award कह सकते हैं। अगर कोई अवार्ड ये सारी कंडीशंस फुलफिल करता है और वो सारी रिक्वायरमेंट्स भी फुलफिल करता है foreign award के ENFORCEMENT की, तब उस अवार्ड को हम इंडिया में कैरी आउट करा सकते हैं।
अब हम बात करते हैं enforcement in case of foreign awards, यानी कि foreign awards का इन्फोर्समेंट कैसे होता है। तो अभी हमने पहले डिस्कस किया new yorkconvention और geneva convention के बारे में और साथ ही कन्वेंशन कंट्री के बारे में। अब इसी को हम और ब्रॉड सेंस में डिस्कस करते हैं। तो जो इंडिया है वो new yorkconvention और geneva convention की सिग्नेटरी है। तो अगर इन conventions के थ्रू कोई अवार्ड पास होता है, यानी कि अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट पर ये conventions अप्लाई करते हैं और उसके ऊपर कोई अवार्ड पास होता है, तो इंडिया उस अवार्ड को एज foreign award रिकॉग्नाइज करती है। अब अगर कोई पार्टी new yorkconvention या geneva convention की सिग्नेटरी है और उसने कोई बाइंडिंग अवार्ड रिसीव किया है, या फिर वो अवार्ड किसी ऐसी टेरिटरी में दिया गया है जो कि इंडिया के थ्रू कन्वेंशन कंट्री डेजिग्नेट की गई है उसके ऑफिशियल गैजेट में, तो फिर उस अवार्ड को हम इंडिया में इन्फोर्स करा सकते हैं। इसको हम और ईजी वर्ड्स में समझते हैं। तो मान लीजिए किसी पार्टी ने कोई बाइंडिंग अवार्ड रिसीव किया है, यानी कि किसी पार्टी के फेवर में कोई अवार्ड आया है और वो पार्टी new yorkconvention या फिर geneva convention की सिग्नेटरी है, या फिर वो अवार्ड किसी ऐसी टेरिटरी में दिया गया है जिसको इंडिया के थ्रू कन्वेंशन कंट्री डेजिग्नेट किया गया है उसके ऑफिशियल गैजेट में, तो फिर उस अवार्ड को हम इंडिया में इन्फोर्स करा सकते हैं। यानी कि ये एसेंशियल कंडीशंस हो गई इंडिया में इन्फोर्स कराने के लिए किसी भी फॉरेन अवार्ड को। तो ये कंडीशंस क्या हुई? सबसे पहली कि जिस भी पार्टी को वो अवार्ड इन्फोर्स कराना है वो पार्टी new yorkconvention या geneva convention की सिग्नेटरी होनी चाहिए, या फिर वो अवार्ड किसी ऐसी टेरिटरी में पास किया गया हो जो कि इंडिया के थ्रू कन्वेंशन कंट्री डेजिग्नेट की गई हो उसके ऑफिशियल गैजेट में। अब अगर हम बात करें arbitration and conciliation act 1996 के सेक्शन 47 की, तो इसमें कहा गया है कि अगर कोई पार्टी foreign arbitral award को इन्फोर्स कराना चाहती है तो उसके लिए उसे कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करनी होगी। कौन सी कोर्ट में? हाई कोर्ट में। फॉरेन अवार्ड के केस में हम हाई कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करेंगे और उस हाई कोर्ट में जिसके पास जुरिस्डिक्शन हो, और साथ ही साथ उस पार्टी को कोर्ट को फॉलोइंग चीज़ें प्रोवाइड करानी होंगी। तो सबसे पहला तो हमें कोर्ट में एक एप्लीकेशन फाइल करनी होगी हाई कोर्ट में जिसके पास जुरिस्डिक्शन है, और साथ में हमें क्या चीज़ें प्रोवाइड करनी होंगी? ओरिजिनल अवार्ड और इट्स सर्टिफाइड कॉपी, यानी कि जो भी अवार्ड पास किया गया है वो ओरिजिनल अवार्ड हमें प्रोवाइड कराना होगा कोर्ट को, या फिर उसकी एक सर्टिफाइड कॉपी प्रोवाइड करनी होगी। ओरिजिनल arbitration एग्रीमेंट और इट्स ड्यूली सर्टिफाइड कॉपी, जो arbitration एग्रीमेंट था पार्टीज़ के बीच में वो हमें ओरिजिनल प्रोवाइड करना होगा या फिर हमें उसकी ड्यूली सर्टिफाइड कॉपी प्रोवाइड करनी होगी। And if the award और agreement is in a foreign language, अब जो अवार्ड या एग्रीमेंट फॉरेन लैंग्वेज में है तो फिर पार्टी को उसकी एक सर्टिफाइड कॉपी प्रोड्यूस करनी होगी इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके। यानी कि अगर कोई अवार्ड फॉरेन लैंग्वेज में है, अब हम foreign arbitration की बात कर रहे हैं, foreign arbitral award की बात कर रहे हैं, तो ऑब्वियस है अगर उस पर फॉरेन लॉज अप्लाई होते हैं तो वो फॉरेन लैंग्वेज में भी होगा। तो अगर उसे इंडिया में उसे इन्फोर्स कराना है तो उसके लिए उसको इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट करा के उसकी एक सर्टिफाइड कॉपी कोर्ट में प्रोड्यूस करनी होगी। या फिर अगर कोई और एविडेंस है जो कि स्टैब्लिश करता है उस अवार्ड को एज फॉरेन अवार्ड, तो फिर उसे वो एविडेंस भी कोर्ट में प्रोवाइड कराना होगा। इन्हीं सब चीज़ों को हम एक बार और डिस्कस करते हैं। तो सेक्शन 47 में कहा गया है कि अगर कोई पार्टी फॉरेन arbitral award को इंडिया में इन्फोर्स कराना चाहती है तो उसके लिए उसे हाई कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करनी होगी और साथ में क्या चीज़ें प्रोवाइड करनी होंगी, ओरिजिनल अवार्ड या फिर उसकी certified copy, original arbitration agreement या फिर उसकी ड्यूली सर्टिफाइड कॉपी, और अगर arbitration अग्रीमेंट या arbitral award फॉरेन लैंग्वेज में है तो उसे उस अवार्ड को इंग्लिश में ट्रांसलेट करा के उसकी सर्टिफाइड कॉपी कोर्ट में प्रोड्यूस करनी होगी। या फिर अगर उसे कोई और एविडेंस प्रोड्यूस करना है ये प्रूव करने के लिए कि जो भी arbitral award है वो foreign arbitral award है यानी कि फॉरेन अवार्ड है, तो वो सारे एविडेंसेस भी उसे कोर्ट में प्रोड्यूस करने होंगे। So that's all for today. I hope आपको आज की इस वीडियो के सारे पॉइंट्स अच्छे से समझ आए होंगे और क्लियर हुए होंगे। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपनी आने वाली वीडियोस में हम new york convention और geneva convention के बारे में बात करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do like this video, share this video with your friends and yes, don't forget to subscribe to Dialectical Girl for more such educational content. Thank you for watching.